सतनाम वाहे गुरुदे ज्ञान त्यान किछ कर्म ना जाना सार ना जाना तेरी साब ते वड़ा साट गुर नानक जिन काल राखी मेरी नाहों जती सती नहीं पड़िया मूरख मुगदा जनम पया पर्णवत नानक तिन की शर्णा जिन तू नाहीं विसरिया साए जाती एकता इनेकता विलोए जाती होवती कुचील ताकते बन कुरान की पाप पर पक जाते तरमत सक जाते बर्न गर्क जाते साहित बिधान की देवी देव देहुरे संतोख सिंगा दूर होते रीत मिट जाती कथा बेदन पुरान की गुरु गुबेंद सिंग पावन पावन शूर मूरत ना होती जो पे करुणा निधान की गुरु गुबिंद सिंग पावन पावन सूर मूरत ना होती जो पै करुना निधान की जुगो जुग अटल चवर शतर तख दे मालक रोहानिय दे मुझश्मे लोकते पर लोक दे रखेक सर्व सांजी वालता दे परतीक दुनिया दे रहबर पीर आने पीर समराथ पिता साट गुरु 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 ग्रंसा महराजी दी पावन पवितर निगी गोदंदर जोड बैठी गुरु रूप गुरु स्वारी साथ संग जी विचारां रंब करंतों पहला सारे अदब सहर साट गुरु जी नूँ चुकाओ शीष बोलन दी देव शीष प्यार ना लाखो जी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते आप जी बड़े प्यार नाल पिशले रे कई दिना तों अतियास दी लड़ी दे नाल जुड बैठ करके अतियास सरवन करे हो काला पां अतियास दी लड़ी नू एथे शड़े आशी साट गुरु गुरु गोविन सिंग महराज निर्मो गर्दी जंग जितके गुरु देव पार्शा महराज बसाली दे राजे दी बेंती करंते आप जी उथे पहुंचे हन कोई दिन एथे साट गुरु गुरु नुरेंदियां हो गए आज गुरु देव पार्शा महराज शिकार ते चड़े ने ते राजा बेपोर के साट गुरु दी हजूरी वेच आया इन आन के बेंती कीती महराज आप जी किरपा करके साट गुरु जी मेरे नगर वेच चलो महराज आप जी दे बक्षे होए महलना वेच आपने मुबारक चर्ण पाकि उस तर्थी नु पवित्तर करो गुर्देव पाद्शा महराज वेपोर दे इलाके वेच चले जान दे हन साट गुरु दे नाल जेडे सिंग सूर मेंने ओना नु आराम करवाया गया तंबुआ दे वेच ओना दे डेरे लवाये गए ते गुर्देव पाद्शा महराज नु राजा अपने महला दे वेच ल संगत जी अनांदपूर साभ देवेच अनेका कौतक साथगुरा ने कीते ने गुर्देव पादशा महराज बैठे ने ते आजना सेक संगता नो के देने एंज करो एक कड़े देवेच पताशा पादेओ ते एक देवेच पत्थर पादेओ संगता जी में साथ गुर्दी बचन करदे ने उसे तरह करदियाने गुर्देव पादशा महराज दा हुकम मानके किसे सेवादार ने सारी संगती मजूदगी देवेच एक कड़े देवेच एक पताशा पादेदाए एक देवेच पत्थर पादेदाए और एस सवाल दा जवाब सारे उडीक देने भी माराज के की कोट कराचरे ने एथों सानूं की सिख्या देणगे संगत ने बेंती कीती माराज आप जी की दसना चाउंदे हो पादशा जी केंदेने जी देवेच पत्थर पाया सी न ओ भी कड़े देवेच चाती मार किया हो ते जित्थे पतासा पाया सी हो थे भी जदों पतासे वाले कड़े देवेच गए ते केंदे माराज पतासा जेड़ा वो पाणी दाई रूप हो गया पादिशा जी के देने पता है क्यों होया मारा जी क्यों के देने मिठा बड़ा सी ना पता सा मिठा होंदा है ना मिठा होन करके पानी दाही रूप बन गया एसे तरह संगजी जेडे परमात्मा दे प्यारे होन गे जेड़े नाम जपन वाले होनगे जिना दे जीवन वेच निमरता होवेगी शुब गुणा दे तारनी होनगे बंदगी कारदयां कारदयां एक दिन मिठे शुब आवले परमात्मा दाही रूप हो निबनगे दुझे साथ गुरु जी केंदने कुछ ऐसे भी सेखने जेड़े पत्थर वरगे ने वो कदे भी आपना सुबाद चेंज नहीं कर सकते सारी जिन्दगी पामे गुरु दी संगत कारदे रहन पर वो पत्थर वंगवी रहन के जिमें पत्थर वापा पानी वेच दोबया ते ओमे दा ओमे ये कठोर चित और बिलकुल एदा सुबाद जेड़ाए बकबकाए ये आपना सुबाद चेंज नहीं कर सकता आप बचन पढ़ दे हैं साथ गुराँ दे जिनके चेत कठोर हैं से बहे ना साथ गुर पास उत्हे सच वर्तदा कुड़े आरां चेत उलास ओवाल शल कारचात कट दे फिर जाए बहें कुड़े आरां पास विच सचे कूड ना गड़ई मन विखो को निर जास कुड़े आर कुड़े आरी जायर ले सचे आर सिख बैठे साथ गुर पास गुरदेव पाथशा मारज सिख्या दे रे हन पाई कुछ ऐसे भी हन जेड़े रेंदे ते गुरु दी हजूरी दे वेचने परोना दा चेत कठोर ही रेंदा है और कदे भी गुरु दे बचना मता अपने आपनों टाल दे नी कुछ ऐसे ने जेड़े गुरु तो जाना कुर्बान कर जान देने खैर साथ गुरु दी होना नों सिख की दे वेच परपक कर देने आज ओवेला आगया जदों औरंग जेवलों लिखी होई चिठी कासद लेके आया वजीर खान पहारी राजिय अबलों लिखी होई चिठी या जेड़िया ने और साथ गुरु दे दरबार दे वेच पहुंचिया अल्ला यार खान जोगी लिखदाए सिखने जाके बेंती कीती माराज बाहर एक कासद आया है गुर्देव पार्शा माराज जी केंदे ने भी किमे आया है केंदे औरंग जेब का वजीर खान का पैगाम लाया है माराज ओना बलों लिखी होई पत्र का लिखी होई चिठी लेके आया है गुर्देव पार्शा माराज जी केंदे ने नों बुलाओ बुलाया क्या उन्हें साथ गुरां दे चरना दे वेचे चिठी राख किया क्या माराज आ चिठी पढ़ दो, साथ गुरु जीओं से चिठी नू पढ़ देने उदेवेचे लिख्या हुया सी, माराज मुसल्माना वास्ते कुरान श्रीफतों वड़ी कोई चीज नी, साथ गुरु जीए साड़ा तार्मक गरंथे दी कस्म खा के कहने या, जे तुसी आनांदपुर साब नू शड़ जाओ, ते माराज तवाड़ा वाल भी बंका नहीं हुएगा, माराज जित्थे चाओ, ओथे जाके अपने दिन कटी करेओ, असी तवाड़ी किसे सुरक्षित थान ते पचाउन देवेच मर्द भी करांगे, माराज अनांदपुर साब दा किला शड़ जाओ, वजीर राजयांवलों में लिखिया, सी माराज दाबदबा बहता बन गया, किरपा करके आप जी कोज दिना वास्ते किला खाली कर जाओ, गुर्देव पादशा महराज ने, के चिठियां पढ़न तों बाद, फैसला कर लिया, भी असी अनांदपुर साबनू शड़ के चले जाना ह आप जी जदो जफर नामा पड़ोगे ना तो देवेच ए जिकर आएगा कि औरांग जेब ने कुरान श्रीफ दी कसम खादी सी, साथ गुरु जी के जने तेरियां चूटियां कस्मा ते कादा आतबार करना, एबाद देवेच साथ गुरु जफर नामे देवेच उनू प्यारी कार ली जाए, उस वेड़े जिन्ने में गुरु के सिंग सन सारे हाजर हुए, पादशा ने जेड़ा कीमती सरमाया सी गुरु कारदा, कुछ मोरां, कुछ खजाना उस सातलोज द्रिया देवेच रोड़ देता, परवा कारदेता, इड़ा एक कारण शी, मारज चौ ना लगे, तांकि वेठों खाली वापस जाने थे कोई कीमती वस्तू होनी नी चाही दी, विद्वाना ने एदा जिकर कीता है, गुरु देव पार्शा महराज ने कीमती बस्तर, जेडे मोतियां दी कडाई वाले, सोने दी कडाई वाले, पश्मीन ने बड़े-बड़े कीम कीमती बस्तर, सारे बार खुले रड़े मदान देवेचे टेर लवाकियों ना अगला दीती, मारजनी चौन्दे भी एना बस्तरानों आनकियों चोक के लेजान, साथ गुरु ने वो कीमती बस्तर जेडे सन, जिनियां वी कीमती सुगाता सन सारियां ना अगलवा दीती, पाया दी खुरजी नू वेख के गंगू ब्रह्मन बैमान हो गया, गुर्देव पार्शा माराज ने वरतन वास्ते तान सिंगा नू बांड़ देताए, त्यारी कार लेई, व्योंत बना दीती, एस तरह दे नाल असी सारियां ने किले दे विचों बार निकलनाए, मिथे सम मताबक साठगुरा ने अनांदपुर साव किले दा दर्वाजा जड़ा उखलवा देताए, ते काफला जड़ा बार निकले आए, अजे निर्मो गार दी तरती दे नेड़ी आए संग, एथे फिर दुश्मना ने वेख के एक दम हला बोल देता, वजीर खान दियां फोजां एक दम चार सफिरियों जंगल दे विचो निकल के, पहाडा दे विचो निकल के, साठगुरा ते हैवी हो गिया, गुरदेव पादशा मारज तुरे जारे ने पंजाल सिंगां दे जथे दे नाल, पाई उदे सिंग, शाही टिबी ते एना दे नाल मुकाबला करदाए, कंट चार मिन्ट दे विचो बस हो जाएगी, मिन्ट तो वाद दे सिंग उनू कवा नहीं साकते, उना गुरू के सिंगां दा किना को ब्यास होवेगा, चार सफिर दुष्मन ने और पाई उदे सिंग नू मारना चांदे ने, आप जी कंटेयां बदी उते फिर उना दा मुकाबल कर देने, आखरकार लड़्यां लड़्यां पाई उदे सिंग धी, शहादत दा जाम पी जान देने, उन चेते रख्या जे पाई उदे सिंग, पाई मनी सिंग दा पुत्तर, आपां ते गुरू नू लिया के कुछ पैसे, कुछ मोरा, कुछ रस्तां बस्तां पेट कर देना, कदे पाई मनी सिंग आया सी पांज पुत्तर लेके उने आनके गुरु गोविन सिंग माराई दे दर्थे पेट कर दे शान माराई जे पंजे पुत्तर तवाडे उना दे बिच्वापांद धुवादा जिकर कार चुके हैं बाबा बचीतर सिंग अज पाई उदे सिंग जी एथे शहाद दा जाम पीन लगेने इस तों अगे पाई जीवन सिंग जी ओ फिर जोड़ दे वेच दुश्मना दा मकाबला कर देने कम सान दा जोड़ मचया हुया एक पासे दुश्मन टिड़ी दाल चड़के आया हुया दुश्चे पासे सरसा दे विच पानी दा हड़ाया हुया इस सरसा नदी कोई आम नी शी वाग दी जेडिया नदिया आम वाग दियां ने उथे लोकाने कोई ना कोई तरंदे सादन बडाये हुंदेने नदी नु पार करंदे किते बेडियां रखियां हुंदियां ने किते कड़ाई रखे हुंदे ने किते पोड़ बने हुंदे ने पारे सरसा नदी आम नीशी वाग दी आज पहाडां ते बहुती वर्खा होन करके एड़े विच भी हाडाया होया सी एदा कोई अंदाजा भी नीशी भी पानी किन्ना को डूंगा होएगा संगत जी इस नदी देव पानी ने मी जेडा है लोडा मारेया पिछों दुश्मन दल चड़ के आरेया है एदरों समा हो गया आसा जी दी वार दा विद्वान आपस में च विचार कर देने किन्डा गुरु गोबिन सिंग महराज ने जदों अनांदपूर साव नूँ शड़ेया ओना बाबा जुजार सिंग नूँ बाबा जोरावार सिंग नूँ बाबा फते सिंग नूँ बाबा जी सिंग नूँ या अपनी माता नूँ अवाज नी मारी या अत्यास तु गवाएं तु दस गुरु गोबन सिंग मारा जिने किसे अपने पुत्तर नू अपने सटकार योग माता नू अवाज नी मारी भी मेरे नाल नाल चलो अत्यास खमोश एकेंद नहीं किसे नू अवाज नी मारी केंड़ा हाँ एक अवाज मारी ये सिंगा नू शिंगो अम्रत विला होया वेख्या जे कि ते बाणी ना पुला दिया जे बाणी नू चेते रख्या जे इनने तो अड़े जीवन दी बेडी नू कनारे लो नाए संग जी हुने चेते रखनवाले बचने आपने जीवन देविचों सात संग ना शड़े आजे बाणी ना शड़े आजे जेश दिन शेखने बाणी पुला दिती ना उस दिन ते कखा तुमी होडा होजेगा अगर दुनिया देविच मान सन मान लेना है ते बानी दे नाल जुड़े रेना है ऐसा मेरे साट गुरू जी समझा रहे ने पामे दुश्मन दास लाख भी चाड़के आजे ना सिखा ओदों मी नितने मना शड़ी आजी माडी जी कार देविच कोई विपता दी कड़ी आज वे ते सब तो पहला नेतने में पोल देया कार देविच खुशी आजवे ना पुतर दाव्या होए कि ना चेता ही नी रहा रात एक वजे तक ते डीजे चाल दा रहा हूं नेतने में कदों करना शिया खो सात नाम पर याद रख्या जे गुरू गोविंग सिंह मारे पूर न वे ते जुडे ने सरसा देकंडे ते पार्शा आसा जी दी वार्दा की इरतन सुन दे एदनों परवार जेडाए ओ तेन पागांदे वेच बंडे आ जान दाए माता गुजरकोर जी छोटे सहब जादेया नू नाल लेके ते सरसा नू पार कर देने पाई मनी सिंग माता सहब देवा माता सुन्दरी जी ओ भी इस सरसा नदी नू पार कर दे वेच सफल हो जादेने संगत जी पता नी किन्य कू गुरू के सिंग जेडे तरना नी सी जान दे वे इस सरसा दी पेंट हो गए पिछों टिड़ी दाल चाड़के आ रहे आए और पार सरसा तो नंगना है अगे सरसा दे वेच जिना नू तरना नी सी ओंदा पता नी किन्य कू सेंग एस सरसा दे वेच रोड़ गए किन्य कीमती सरमाया गुरू कारदा सरसा दे वेच रुड़िया नौ मन पके दा गरंथ विद्या सागर को भी ये सरसा दी पेंट हो गया एद्रों पाई जीवन सिंग जी जिन्हों असी कहने या पाई जैता जी अरंग रेटे गुरू के बेटे जीड़ा कदे गुरू तेग बहादर पाद्शा मारेदा सीस दिली दी तरती तो लेके आया सी अनंदपुर साब ओने वेख्या बाबा अजीद सिंग जी जिते लाड़े ने नो केरे दे वेचे ने दुश्मना दे आप जी उस केरे नो तोड़के ते बाबे अजीद सिंग वाली थाँते चले जाँ देने ते बाबे अजीद सिंग नो के देने तेरा पिता तेनू बुला रहे है विदवाना ने लिख्या है दो सीस पाई जैता जी ने गुरु गोवन सिंग मारे दी चोड़ी वेच पाएने एक ते उना दे पिता दा सीस दुजी वार दुश्मन दाल दे विचों केरे दे विचों बाबा जी सिंग जी नो बार कार देता तुसी आपने पिता गुरु जी दे कोड़ जाओ आप एस केरे दे वेच लाड़ देया लाड़ देया पाई जीवन सिंग पाई जैता जीवी शहीद हो जादेने सरसा दे कंडे थी पाई बचित्तर सिंग पाई मनी सिंग दा सपुत्तर जिन्ने कदी मस्त हाथी दे शेर दे वेच बर्शी मार के ते पिछे नू पजाद दिता सी एवी सूर माँ इस सरसा दे कंडे थे लाड़ दा होया बहुत सारे एनू श्री नू फाट लगे खैर ए सूर माँ जेडा एरा पाई बचित्तर सिंग अत्यारक गुरू के संग उंदेने ते बाबा बचित्तर सिंग नू फटर हाल देवेच ओनाने चोक के फिर कोड़े दे लाद लेया ते ए लेके ते उस रोपड़ दी तर्ती ते पहुंचन वेच सफल हुंदेने जिए ते कोटला नियांग खान पाई पचित्तर सिंग जी अपना पांच पूतक शरीर त्याग देने ते इते कमसान दे युद्ध करदियां करदियां पाई उदे सिंग जी जी ते शहीद हो एने ना तिड़ी दाल दुश्मन ने आनके फिर उथे किरा पालेया ते पाई उदे सिंग दा सीस चोक के सि उने नुप लेखा पैगे अब आभी गुरु गोव्यन सिंग दा सीस से जी से खाल रखना एक वरी 20 संग सेख़ेगा मैं कहना ननुद यगा जगा लगना आठ आ है कि अर्यग्स नहीं लृब करूत है थे खाला फास कोई साधे ब्रतिक से थोड़ा वोई ते गुरू गोविन सिंग्ग महराज दा खास रूप सान अ में ते उना दीया पुशाक्कां व Appro skiing मृषिय तो ओमें देवना दे सेरते दुमाले ऐसे करके ही थोड़ा जे थे ठंड ठंड हो रहा हो गया गुरु गोबिन सिंग महाराज रोपड़ दी तरती तक पहुंच देने ते गुर देव पालशा महाराज दे नाल एथे कोई जोद नी होंदा कुछ समा मिल गया साथ गुरा ने हुकम कीता है माता गुजर को और जीनों वेख्या जाए ओना दा कोई अता पता नी लगदा पाई मनी सिंग जी गुरु के सिंगा ने थोड़ी दूर तक जाके वेख्या है पर उस विले कोज भी नजर नी आया अल्ला यार खा जोगी लेख दा है जो तो सर्शा नो पार करना सी न ते गुरु के सिंगा दिया अखा लाल सन डोड़े फरक दे सन के दा उना दा वासे नी सी चाल दा दूर से देखा तो दरी आए के किनारे नजर आए डूबे हुए सर्शा में सटगुर के पियारे नजर आए बिछडे हुए सटगुर के दुलारे नजर आए यह देखके बिगडे हुए सारे नजर आए कहते थे जंग की इजाजत हमें नहीं मटी तक उडा सकते हैं दुश्मन के चमन की कोई वासनी सी चाल दा गुरू के सिंगांदा खैर परवार विशोडा सर्शा देकंडेते हुए आज शेपो ये शेपो दी रात नू एकी दिसंबर वाले दिन आज एकी दिसंबर ये सर्शा देकंडेते किदर किदर नू जाएगा अगला अतियास आप जी अगले रे दिना विच सर्वन करोगे साथ गुर्देव पावन अतियास दी सांज पौंदेया बियन तो हुईया पुला गुर्देव पाठशा महराज अतियाप संगत बक्षन योग हो प्यारना फते बलाओ जी वाहि गुरू जी का खालशा वाहि गुरू जी की